Hello viewers, welcome to my YouTube channel. मैं हूं Pooja Luthra और आज मैं आपको बताऊंगी यूरिक एसिड की अधिकता को कम करने के कुछ आसान से घरेलू उपाय। दोस्तों, खून में यूरिक एसिड की अधिकता को हाइपर यूरिसेमिया कहते हैं। यूरिक एसिड की अधिकता की वजह से गाउटी अर्थराइटिस, किडनी स्टोन्स और रीनल फेलियर की प्रॉब्लम्स भी हो सकती हैं। यूरिक एसिड की अधिकता को कम करने के उपाय जानने से पहले हमें ये जानना बहुत ज़रूरी है कि यूरिक एसिड बढ़ता क्यों है। वेल, इसके कई कारण हो सकते हैं, जैसे अल्कोहल कंजम्पशन, मोटापा, under active thyroid gland, diabetes, over exercise और क्रैश डाइटिंग। आइए जानते हैं इसे कम करने के घरेलू उपाय और टिप्स। यूरिक एसिड को कम करने का सबसे आसान सा उपाय है कि अपनी डाइट में हाई फाइबर फूड्स का प्रयोग करें। ये फाइबर आपके ब्लड स्ट्रीम से यूरिक एसिड को एब्जॉर्ब करके किडनी के द्वारा मूत्र के रूप में शरीर से बाहर निकालने में बहुत हेल्प करता है। इसलिए हाई हाई फाइबर फूड्स खाएं, जैसे oats, broccoli, banana, cucumber, papaya, kiwi, orange आदि। अपनी कुकिंग में cold pressed olive oil use कीजिए और रिफाइंड ऑयल या वेजिटेबल ऑयल को बाय बाय बोल दीजिए, क्योंकि वेजिटेबल ऑयल्स को जब हीट किया जाता है तो ये रेंसिड फैट्स में तब्दील हो जाते हैं और ये रेंसिड फैट्स हमारी बॉडी में विटामिन ई, जो कि यूरिक एसिड को कंट्रोल करने के लिए बहुत ज़रूरी है, उसको डिस्ट्रॉय कर देते हैं। इसके विपरीत ऑलिव ऑयल में मोनोसैचुरेटेड फैट्स होते हैं जो हीट करने पर भी स्टेबल बने रहते हैं और इसमें विटामिन ई और एंटीऑक्सीडेंट्स भी प्रचुर मात्रा में होते हैं। इसलिए अपनी कुकिंग में कोल्ड प्रेस्ड ऑलिव ऑयल ही यूज कीजिए। यूरिक एसिड का लेवल अधिक होने पर पानी का इंटेक बढ़ा देना चाहिए। कम से कम तीन से चार लीटर पानी आप एक दिन में ज़रूर पीजिए। पानी यूरिक एसिड को डाइल्यूट करेगा और पेशाब के द्वारा बाहर निकालेगा। यूरिक एसिड को कम करने के लिए हमारी बॉडी को अल्कलाइज करने की ज़रूरत है और बेकिंग सोडा एक नेचुरल अल्कलाइजर है। ये बॉडी का नेचुरल अल्कलाइन बैलेंस मेंटेन करने में हेल्प करता है और यूरिक एसिड को सॉल्यूबल करके kidneys के द्वारा फ्लश आउट करता है। आपको करना क्या है, एक चम्मच बेकिंग सोडा एक ग्लास पानी में अच्छे से मिला लीजिए और दिन में दो बार इस रेमेडी का सेवन कीजिए। याद रहे कि दो हफ्ते से ज़्यादा इसको आप यूज़ ना करें और अगर आपकी एज 60 इयर्स से ज़्यादा है तो भी आप इसे यूज़ नहीं कीजिए। एप्पल साइडर विनेगर यानी सेब का सिरका भी बॉडी के अल्कलाइज एसिड बैलेंस को रिस्टोर करता है और यूरिक एसिड को ब्रेक डाउन करने में ये बहुत ही उपयोगी है। दिन में दो बार एक गिलास पानी में दो चम्मच सेब का सिरका मिलाकर पीजिए, बहुत फायदा होगा। vitamin c का सेवन करने से भी यूरिक एसिड कम हो जाता है। रोज एक से दो नींबू का आप सेवन करें या फिर vitamin c का 500 mg का कैप्सूल भी आप रोज ले सकते हैं।
आधा कप wheat grass जूस यानी गेहूं की घास का जूस आप रोज़ पीजिए। इसमें vitamin C, chlorophyll, protein और अमीनो एसिड्स होते हैं जो ब्लड को एल्कलाइज करने के साथ साथ पूरी बॉडी को डिटॉक्सिफाई कर देते हैं। इसके अलावा आप लो purine डाइट लीजिए। Purine से uric acid बनता है और purine mostly animal protein में पाया जाता है, इसलिए सभी प्रकार के मीट, फिश, अंडे आदि को आप अवॉइड कीजिए। Low fat milk की दही दिन में आप दो बार खाइए। दही में आप पुदीने और धनिए की पत्तियों को बारीक काटकर मिलाकर खाइए, बहुत फायदा होगा। इसके अलावा आप बैलेंस डाइट लीजिए, अल्कोहल कंजम्पशंस बंद कर दीजिए, मैदा और मैदे से बनी चीज़ें जैसे कि केक, बिस्किट्स, पेस्ट्रीज आदि का आप सेवन ना कीजिए, रेगुलर एक्सरसाइज कीजिए और ओवर एक्सरसाइज मत कीजिए, हेल्दी वेट मेंटेन कीजिए। फिर देखिए आपका uric acid कैसे कम होता है। प्लीज़ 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 मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए।